Hey, hi guys, welcome back to my channel. Today I'm here with 18th November 2023 academic exam prediction. Yes, this is the video related with your prediction. So exam जो आपको 18 November को होने वाला है, this is the closest, very very closest prediction. So जाने से पहले एक बार ज़रूर इस वीडियो को देख के जाए। जो आपके फ्रेंड्स exam के अंदर अपीयर हो रहे हैं उनको भी प्लीज़ ज़रूर ये वीडियो शेयर करें, because आपका जो exam है वो किस तरह का आने वाला है आज की वीडियो में मैंने बताया है। तो listening, सो बात करते हैं सब सबसे पहले listening की। तो 18 November को Academic स्टूडेंट्स का exam होगा। तो listening के exam के अंदर पहला जो पार्ट है वो आपका फिलअप्स का रहेगा, वो आपका आएगा easy to moderate. So easy to moderate के अंदर क्या होता है कि जो आपको लगता है कि बहुत ईजी है बट वो कंफ्यूजिंग रहता है, थोड़ा सा टफ लगता है। रिप्लाई जो आपको एक की जगह दो लगेंगे कि हाँ ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। Part two M C Q, multiple choice question answers और मैप, इसके अंदर ये जो पार्ट रहेगा आपका वो ईजी रहेगा, आपको इजीली जो है आंसर इसके मिल जाएंगे। थर्ड पार्ट जो होगा वो होगा multiple choice question answer and match the information. Match the information के अंदर जो है आपका वो लेवल जो है वो ईजी टू मॉडरेट रहने वाला है। और पार्ट फोर जो है फिलअप्स वो रहेंगी आपकी ईजी, आपको ईजीली जो है फिलअप्स मिल जाएंगे। सो पहली जो पार्ट वन की फिलअप्स है वो ईजी टू मॉडरेट रहेंगी और सेकंड जो पार्ट फोर्थ की फिलअप्स हैं वो आपकी ईजी रहेंगी। सो ओवरऑल जो exam का जो लेवल है, listening exam का लेवल जो है वो ईजी बट फास्ट होने वाला है। सो फास्ट और लिटिल बिट कंफ्यूजिंग। तो इसका मतलब ये है कि आपको बहुत ज़्यादा तैयारी करनी है listening की। जितने भी आपके listening के फास्ट ट्रैक्स हैं आप उसको ज़रूर सुने। फास्ट रहेगी जिसके अंदर आपको कन्फ्यूजन हो सकती है, आपको जो आंसर है वो लगेगा कि ये भी है बट आंसर जो है आपका डुप्लीकेट हो सकता है। So moving forward to your reading section. Reading की मैंने एक और वीडियो भी नेक्स्ट बनानी है, आप उसको भी ज़रूर ध्यान से देखें। जो भी स्टूडेंट्स आपके साथ अपीयर हो रहे हैं आप उनको भी ज़रूर ये वीडियो जो है शेयर करें। और इसी के साथ ही अगर आपको अपनी स्पीकिंग की प्रैक्टिस करनी है, फ्री स्पीकिंग प्रैक्टिस भी हम करवाते हैं अपने चैनल के ऊपर। So if your exam is close by then please subscribe and share this channel with your friends who is appearing in IELTS speaking exam. तो आपको करना क्या है, get success sixty six at the rate Gmail dot com के ऊपर अपना ईमेल एड्रेस सेंड करना है। We will schedule the speaking जो क्लास है आपके साथ उसका स्केड्यूल जो है वो शेयर कर देंगे। सो Reading के अंदर exam के अंदर बात करते हैं, पैसेज जो है वन वो रहेगा true false not given sentence completion. तो सेंटेंस कंप्लीशन जो है आपका वो ईजी रहने वाला है। पैसेज टू जो है आपका list of headings, which paragraph contains the given information और the following information, तो वो जो आपका रहेगा ईजी टू मॉडरेट क्योंकि आपको उसमें बहुत कंफ्यूजन रहेगा। और पैसेज थ्री जो है वो आपका है येस नो मैचिंग और समरी कंप्लीशन, तो वो जो है आपका वो लेवल जो है इजी रहने वाला है। सो ओवर अगर हम ओवरऑल अगर हम exam की बात करें तो Reading का exam जो है आपका ईजी टू मॉडरेट रहने वाला है, क्योंकि क्यों ईजी टू मॉडरेट रहने वाला है? जबकि आपका जो मिडल पार्ट है उसके अंदर जो आपका जो हेडिंग और जो आपके पैराग्राफ है और which in paragraph contains this information, वो आपको कंफ्यूज करेंगे, क्योंकि वो पैराग्राफ वन के अंदर भी सिमिलर इन्फॉर्मेशन हो सकती है, पैराग्राफ टू के अंदर भी हो सकती है, पैराग्राफ थ्री के अंदर भी हो सकती है। So be careful about that. So उसके कारण आपके जो है नंबर वो कट सकते हैं। सो इसीलिए आप प्रैक्टिस करें मैक्सिमम जितने भी, आपकी जो Reading की, जितनी भी रीडिंग्स हैं उसकी आप ज़रूर प्रैक्टिस करें। और हमारे चैनल के ऊपर भी बहुत सारे Reading के लॉक्स दिए हुए हैं, आप उसको ज़रूर देखें। Writing, तो Writing के अंदर अगर हम बात करें तो Writing जो है टास्क वन आपके line, bar, table, process combination को ज़रूर करके जाएं। तो ये जो है आपका इंपॉर्टेंट टास्क वन है। और टास्क टू के अंदर जो है अगर आप टास्क टू कर रहे हैं तो टास्क टू में ओपिनियन, डिस्कशन, जो ऐसे टाइप आपके रहेगी global warming, education, social issues और चिल्ड्रन, और चिल्ड्रन जो है नया एक टॉपिक ऐड हुआ है इस बार, environment, crime, business, entertainment. These are the very very important, very very important जो आपके टॉपिक्स हैं, इसको आप ज़रूर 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 एक बार जाने से पहले करके जाए। आपका इनमें से ज़रूर एक जो है आंसर आए, क्वेश्चन जो है आपका टास्क टू के अंदर आएगा ही आएगा। और टाइप जो है एग्री और डिसएग्री और एडवांटेज और डिसएडवांटेज। सपोज आपका ग्लोबल वार्मिंग है तो ग्लोबल वार्मिंग के आपके फ़ायदे और नुकसान, या फिर एजुकेशन है, एजुकेशन के फ़ायदे नुकसान, और क्या आप जो गिवन इन्फॉर्मेशन है उसे एग्री करते हैं या नहीं करते हैं, इस तरह के क्वेश्चन जो है आप ज़रूर करके जाएं। So this is all about the prediction of your eighteen November 2023 जो है exam, Academic स्टूडेंट्स का exam होने वाला है। अगर आप अपीयर हो रहे हो तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और शेयर ज़रूर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। अगर आपको फ्री स्पीकिंग करनी है हमारे साथ तो भी आपको करना क्या है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और शेयर करना है अपने फ्रेंड्स के साथ जो कि exam के अंदर अपीयर हो रहे हैं। और इसी के साथ ही अगर आपको कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है, अगर आपको किसी भी क्वेश्चन के अंदर कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए, please write down in the comment section, I will definitely get back to you. Also the other reason to subscribe this channel, मैं आंसर की सेम डे और रिव्यू exam का उसी दिन डालने वाली हूँ, तो उसको देखने के लिए भी आप ज़रूर वीडियो को सब्सक्राइब करें। Thank you very much और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much and best of luck for your ielts exam.